तो यहाँ पर दोफ़तों यह वाला प्रोगलम जो है बहुत उदे लोगों को आता है और बहुत उदे लोग यहाँ पर गल्ती कर бесп沒事 करना चाहिए not allow पर堡 क्लिक करना चाहिए जाब फिर allow पर क्लिक करना चाहिए तो यहाँ पर हम आपको पूरा practical करके दिखाने वालों कि यह feature क्या है और आपको कौन फा option फ्लेक्ट करना चाहिए तो अगर आपके पाफ भी यह वाला option आ रहा है और आपने गलती फे यहाँ पर allow बटन पर click कर दिया है और यहाँ पर notification को allow कर दिया है allow करने के बाद देखिए अब यह क्या होता है वह मैं आपको बताता हूँ जब एक बार मैं back चला जाता हूँ बैक चाने के बाद आफ तो यहाँ पर जो है ना मैं vibe करता हूँ ठीक है vibe करने के बाद अभी मैं आपको connect करके दिखाता हूँ यह जो ADROAD को यहाँ पर simply फे अपना जो ADROAD मैं login करता हूँ यह automatically login हो गया यहाँ पर मैं जो अपना device को reflect कर लेता हूँ तो यहाँ पर मैंने बने device को reflect कर लिया है reflect करने के बाद देखिए जैवे में connect करता हूँ तो यहाँ पर देखिए एक notification आ चुक है यहाँ पर दोफ तो आपको फ़े ऊपर जाना है और यहाँ पर allow notification इसको आपने बंद कर देना है जैवे आप इसको बंद कर दोगे तो अभी मैं आपको connect करके दिखाता हूँ कि क्या problem आ रही है जा notification आ रही है या नहीं आ रही है यहाँ पर दोफ तो एक बार मैं लॉग आउट कर देता हूँ इसको यहाँ पर मैंने अपने device को लॉग इन कर लिया है लॉग इन करने के बाद मैं connect कर लेता हूँ तो जब भी अब मैं connect करूँगा तो यहाँ पर कोई भी notification नहीं जाएगा ठीक है अगर वो कोर्फ आप step by step मुझे follow करते हूँ तो आपको इसमें कोई problem नहीं आएगा कोर्फ को भाई करने के लिए आप मेरा WhatsApp चैनल जॉइन कर सकते हूँ एड वीडियो के description में भी आपको link मिल जाएगा एक पूरा वीडियो आप देख सकते हूँ कोर्फ के related मैंने पना रखा है तो उम्मीद करते हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा